देखो भाई, देश एक है तो चुनाव भी एक ही होना चाहिए ना। क्या बार बार घड़ी घड़ी कभी इस राज्य में कभी उस राज्य में चुनाव ही हो रहा है। हमारे भारत में या तो चुनाव होते हैं या चुनाव की तैयारियां होती हैं। ऐसे में वन नेशन वन इलेक्शन का प्रपोजल डिस्कशन में है। मैं हूं अनिमेश। कोविंद कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को सौंप दी है। अब इसमें वन नेशन वन इलेक्शन की बात है, लेकिन इससे पहले सात महीनों में पैंसठ बैठक हुई, कुल जमा इक्कीस हज़ार पाँच सौ अंठावन लोगों के विचार पूछे गए। अस्सी परसेंट ने कहा कि हाँ जी, वन नेशन वन इलेक्शन तो होना ही चाहिए। तो अट्ठारह हज़ार छः सौ अड़सठ पन्नों की एक रिपोर्ट बन गई है। अब इसके फेवर में अगर पॉलिटिकल सिनेरियो को देखें तो आउट ऑफ 47, 32 पार्टीज ने कहा है कि हाँ जी, हम वन नेशन वन इलेक्शन के फेवर में हैं। तो कैसे होगा ये? जिस भी साल से प्रोबेबली 2029 जिसमें ये डिस्कशन चल रहा है, अगर ये होता है तो जितनी भी राज्य विधानसभाएं जिनका कार्यकाल या तो पहले खत्म हो रहा है लाइक छत्तीसगढ़, तो वो एक्सटेंशन में जाएंगी, और जिनका बाद में खत्म हो रहा है वो वहीं पर खत्म कर दी जाएंगी, और सारी राज्य विधानसभाओं का और लोकसभा का इलेक्शन होगा एक साथ। फायदे क्या हैं? एक तो खर्चा बचेगा, दूसरा हमेशा ही इलेक्शन बोर्ड में रहने की वजह से बहुत सारी जगहों पे सरकारी मशीनरी काम करना बंद कर देती है। आपको पता है कि जब चुनाव होते हैं तो दो ढाई महीने कोई भी सरकारी काम ऑलमोस्ट नहीं ही होता है, तो वो वर्क पैरालिसिस रुकेगी और पैरामिलिट्री फोर्सेस का डिप्लॉयमेंट, सरकारी एम्प्लॉयज़ का डिप्लॉयमेंट, उसमें भी काफ़ी बचत होगी। तो प्रपोजल तो अच्छा है, लेकिन बड़े नेशनल मुद्दों के सामने छोटे इंपॉर्टेंट रीजनल मुद्दे क्या टिक पाएंगे, ये अपने आप में एक सवाल है, जिस वजह से रीजनल पार्टीज में बड़ी बेचैनी का माहौल है वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर। क्या ये पहली बार हो रहा है? ना जी ना। 52, 57, 62, 67 ये हो चुके हैं, लेकिन 68, 69 में स्टेट असेंबलीज को भंग किया गया, 70 में तो लोकसभा ही भंग हो गई थी। इस वजह से ये क्रम टूट गया था, जिसे वापस से रीस्टैब्लिश करने की तैयारियां चल रही हैं। संविधान में 18 संशोधन करने पड़ेंगे। कुल मिलाकर यह है कि वन नेशन वन इलेक्शन सरकारी मशीनरी के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक्सपेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, टैक्स पेयर की मनी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रीजनेबल है, लेकिन रीजनल मुद्दों के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या आपको लगता है कि वन नेशन वन इलेक्शन होना चाहिए?